दोस्तों नमस्कार आज मैं आपके लिए छोटी सी मोटिवेशन बीडियो लेके आया हूँ जिसका नाम है बुरे वक्त का बुरा वक्त तो आईए ध्यान से वीडियो देखते हुए आगे बढ़ते हैं इस वीडियो को देखने के बाद आपको शक्ती और प्रेणना मिलेगी जिन्दगी में अच्छी जीने के लिए एक बार की बात है एक गुरू अपने सभी सिस्यों के साथ नदी के किनारे नहने के लिए गए सुवे सुवे का वक्त था गुरू जी नदी के किनारे पर जाकर बैठ गए अब गुरू जी को बैठा देख सभी सिस्य को लगा कि उन्हें भी अपने गुरू के अनुसार कुछ देर के लिए बैठ जाना चाहिए गुरू जी बस निरंतन नदी को देखते जा रहे थे और सभी सिस्य ये देख कर थोड़े से हैरान और परिशान होने लगे सुवे से साम हो गई पर गुरू जी नदी में उत्रे ही नहीं बस नदी को देखते जा रहे थे सभी सिस्य इस दिर्शे को देख कर बड़े व्याकुल हो गए पर गुरू जी के सामने कौन बोले ये सोचकर सभी चुपचा बैठे रहे लेकिन एक सिस्य के सबर का बांट तूट गया उसने बड़े ही प्रेम से गुरू जी से पूछ लिया गुरू जी हम नदी कब उत्रेंगे अब किसका इंतिजार कर रहे हैं तब गुरू जी ने उसकी ओर देखा और कहा जब नदी का भाव बंद हो जाएगा तब हम इस नदी में उत्रेंगे सभी सिस्य उनका ये जवाब सुनकर हैरान रह गए वो एक दूसरे को देखनी लगे बात उनकी समझ में नहीं आ रही थी फिर एक और सिस्य ने गुरू जी अपनी शंका व्यक्त करते हुए कहा पर गुरू जी ऐसा तो कभी हुआ ही नहीं ये नदी है इसका भाव बंद कैसे हो सकता है ये तो नामूमकिन है फिर गुरू जी थोड़ा मुस्कराए और बोले ये ही है आज की सिक्षा ये जिन्दिगी बिलकुल इस बैती हुई नदी के जैसी है जो कभी किसी के लिए नहीं रुकती निरंतन बैती रहती है और आगे बढ़ती रहती है अम मर्जी तुमारी है कि तुम नदी के आगे बढ़ते हो या फिर एक ही जगे पर डर कर हार कर घबरा कर बैठे रहते हो इस नदी की बैती हुई लहरें बदलते हुए वक्त की तरह है और वक्त चाहे जैसा भी हो अच्छा या बुरा बदलता जरूर है अगर कभी तुम्हारा वक्त बुरा हो तो होसला रखना और चाहे कुछ भी हो जाए कभी भी परिस्तिदियों में हिम्मत मतारना जिन्दगी की इस नदी में आगे बढ़ते रहना क्योंकि वक्त बदलने में देर नहीं लगती बुरा वक्त से अब तुमारी ही जिन्दगी में नहीं बलकि सभी जिन्दगियों में आता है फरक सिर्फ इतना है कि कोई बिखर जाता है तो कोई निखर जाता है जिसकी सोच सकार्मतक है और जिसमें सीखने का जजबा है वो बुरे से बुरे वक्त में भी अच्छाई को देखता है ठीक वैसे ही जैसे कोई रात के अधेरे में चमकते हुए तारों को देखता है सुक और दुख इस जिन्जगी रूपी नदी की लहर है जो हर पल बनती रहती है और मिरती रहती है लेकिन तुम एक लहर नहीं हो तुम इस नदी के जल की तरह हो जो हर हाल में बहता ही रहता है और बिना ठके बिना रुके आगे बढ़ता रहता है तो अगर कभी तुमारी जिन्दगी में बुरा वक्त आए तो मेरे दोस्त घवराना मत बस एक बात याद रखना कि ये हमेशा रहने वाला नहीं है क्योंकि बुरे वक्त का भी बुरा वक्त आता है दोस्तो ये मोटिवेशन वीडियो आपको कैसी लगी हमारे इस वीडियो को लाइक करें शेयर करें, कॉमेंट करें और हमारे इस चैनल को सस्क्राइब करें ताकि आने वाली वीडियो आपको मिल सके जैहिंद